Hello everyone, welcome back to my channel. और बताइए कैसे हैं आप सब। दुआ करती हूँ जहाँ भी आप हों ठीक ही हों, खैरियत से हों, हर परेशानी से दूर रहें। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर के आ गई हूँ bread rolls, जो बनाने में बहुत आसान, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी, बाहर से कुरकुरे अंदर से सॉफ्ट, बहुत आसानी के साथ हम इनको बनाएंगे। bread rolls बनाने के लिए ना तो आपको अलग से स्टफिंग बनानी पड़ेगी, ना ही ब्रेड को बेलना या काटना पड़ेगा। तो Video को फुल वॉच करिएगा, मैं आपको बहुत आसान ट्रिक के साथ इनको बनाना बताऊंगी। I hope ये Video आपको पसंद आएगी। अगर पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड Video को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिर Video को शुरू कर लेते हैं। तो bread rolls बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आलूओं को उबाल कर अच्छे से मैश कर लिया है। उबले मैश किए हुए आलू बड़े बाउल में डालेंगे। अब मैं बिल्कुल बारीक कटे प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया इसमें डालूंगी। अब यहाँ पर लिए हैं मैंने छः से सात ब्रेड स्लाइस। कटिंग नहीं करेंगे, बस ऐसे ही छोटे-छोटे से पीसेस करके इसमें डाल देंगे। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देख सकते हैं आप, हमने बहुत अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब डालेंगे हम रेड चिली, नमक, गरम मसाला, लहसुन अदरक का पेस्ट, मिक्स करेंगे। अब थोड़ा सा पोर्शन लेकर रोल बना लेंगे। बनाने के बाद ब्रेड क्रम्स में इसको कोट कर देंगे। बस इसी तरह से हम सभी रोल्स बनाकर तैयार कर लेंगे। उसके बाद फ्राई करेंगे। देख सकते हैं आप, मैंने सभी रोल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब इनको हम फ्राई करेंगे। तो ऑयल हमारा बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। तो सावधानी के साथ एक एक करके हम सभी रोल्स ऑयल में डालेंगे और लाइट गोल्डन कलर आने तक हम इनको फ्राई करेंगे। साइड टर्न कर दें, हल्का हल्का सा ऐसे घुमाते हुए फ्राई करें। और अब बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है, अच्छे क्रिस्पी हो चुके हैं, तो हम निकाल लेंगे। अब दूसरा बैच भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे और गोल्डन क्रिस्पी होने पर निकाल लें। तो देखिए आप, हमने सभी रोल्स फ्राई कर लिए हैं। टोमेटो केचप या इमली की खट्टी मीठी चटनी के साथ इनको सर्व करें। तो I hope आपको ये Video पसंद आई होगी। अगर आई है तो Video के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जल्दी ही मिलेंगे हम किसी न्यू टेस्टी यूनिक रेसिपी के साथ। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। दुआओं में मुझे याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।